इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किसी भी android phone को factory reset कैसे किया जाता है। यहाँ मैं आपको android phone को reset करने का दो मेथड से बताऊंगा। और सबसे पहला जो मेथड है अपने फ़ोन के सेटिंग्स है, जो कि जनरली सभी को मालूम होता है ये मेथड। और दूसरा मेथड जो है अपने फ़ोन के रिकवरी में जाके अपने फ़ोन को factory reset कैसे कर सकते हो। और अपने फ़ोन को reset करने का सबका एक अपना अपना रीज़न होता है। जैसे कि अगर आप अपने फ़ोन को सेल कर रहे हो तो वहाँ पे अपने फ़ोन को फुली reset करके सेल करना होता है। और या तो आपके फ़ोन में कोई सॉफ्टवेयर इशू हुआ है या फिर कोई बग है आपके फ़ोन में, तो वहाँ पर आपको अपने फ़ोन को factory reset करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं आपको दो अलग अलग मेथड से बताने वाला हूँ अपने android phone को कैसे reset किया जाता है। तो ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाला है। वीडियो में जो भी स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा वो सारे स्टेप्स आपको अच्छे से फॉलो करना है बिना किसी पार्ट को स्किप किए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं, अपने android phone को reset करने से पहले अगर आप अपने फ़ोन को reset करते हो तो आपके फ़ोन में जितने भी डेटा होंगे वो सारे डिलीट हो जाएंगे फ़ोन को reset करने से। तो यहाँ पे reset करने से पहले मेक श्योर यहाँ पे आपके फ़ोन के जितने भी डेटा है यहाँ पे आपको बैकअप बना लेना है। जैसे कि आपके फ़ोन के जितने भी डेटा है आपको अपने कंप्यूटर या फिर ऑनलाइन क्लाउड स्टोरेज में सेव करके रख लेना है। तो यहाँ पे अपने फ़ोन को reset करने के लिए सिंपली आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन करना है। उसके बाद अपने फ़ोन के अबाउट फ़ोन वाले ऑप्शन पे टैप करना है और उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको factory reset का ऑप्शन दिख जाता है। अगर यहाँ पे आपको factory reset का ऑप्शन नहीं दिखता है तो सिंपली अपने सेटिंग्स के सर्च वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पे आपको reset या factory reset लिखकर सर्च करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको डायरेक्ट factory reset का ऑप्शन दिख जाता है, तो सिंपली यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पे टैप करना है। फिर उसके बाद आपको बॉटम में इरेज ऑल डेटा वाले ऑप्शन पे टैप करना है। फिर अपने फ़ोन में जो भी आपने पासवर्ड लगाया होगा यहाँ पे आपको वो पासवर्ड फिल करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे factory reset का ऑप्शन दिख जाता है, तो सिंपली आपको reset करने के लिए इस ऑप्शन पे टैप कर देना है। तो यहाँ पे मेक श्योर फोन को reset करने से पहले आपके फोन में जितने भी डेटा है आपको यहाँ पे बैकअप बना लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको factory reset वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। फिर आपका फोन का रीसेटिंग स्टार्ट हो जाएगा। चूंकि यहाँ पे मैं एक ही फोन को दो बार reset नहीं करने वाला हूँ, तो यहाँ पे मैं दूसरा मेथड आपको बता देता हूँ कैसे फोन को reset करते हैं। तो सिंपली यहाँ पे मैं बैक कर लेता हूँ। अब यहाँ दूसरा मेथड के लिए सिंपली अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है। अब फ़ोन स्विच ऑफ होने के बाद अपने फ़ोन के पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन एक साथ प्रेस करके आपको होल्ड करना है। फिर यहाँ पे आपको बैक टू मेन मेन्यू वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के लिए वॉल्यूम अप डाउन की को प्रेस करना है। उसके बाद कंफर्म करने के लिए पावर की को प्रेस करना है। और यहाँ पे अपने फ़ोन को रिकवरी मोड से reset करने के लिए यहाँ पे आपको वाइप डेटा का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है वॉल्यूम डाउन बटन से। उसके बाद आपको पावर बटन से कंफर्म कर देना है और यहाँ पे आपको वाइप ऑल डेटा को सेलेक्ट करके कंफर्म कर देना है। उसके बाद आपको फिर से कंफर्म को सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद कंफर्म को सेलेक्ट करने के बाद आपको पावर की से प्रेस कर देना है। फिर उसके बाद आपका फ़ोन reset हो जाएगा। सिंपली यहाँ पर आपको बैक टू मेन मेन्यू वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और उसके बाद रिबूट को सेलेक्ट करके फ़ोन को रिबूट कर लेना है।
अब उसके बाद आपका जो फ़ोन होगा बिल्कुल नया जैसा हो जाएगा। फ़ोन को रीसेट करने के बाद फ़ोन का जो बूटिंग होता है वहाँ पे थोड़ा सा टाइम टेकन होता है, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब यहाँ पे आपका जो फ़ोन होगा बिल्कुल नया जैसा हो जाएगा। सिंपली अपने फ़ोन को सेटअप कर लेना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद लैंग्वेज को सेलेक्ट करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। कंट्री सेलेक्ट करके आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करके आपको नेक्स्ट कर लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है और यहाँ पे मैं इस ऑप्शन को स्किप कर देता हूँ। मोर वाले ऑप्शन पे टैप करना है, एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। यहाँ पे मैं फिलहाल अभी सारे ऑप्शन को स्किप कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है, I agree वाले ऑप्शन पे टैप करना है। किसी एक लॉन्चर को सेलेक्ट करके आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। फ़ोन का सेटअप कंप्लीट होने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना है और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम टेकन लेगा, तो सिंपली आपको वेट कर लेना है थोड़ा सा। अब आपका फ़ोन बिल्कुल नया जैसा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को factory reset कर सकते हो। और इन दोनों मेथड में से आपको कौन सा मेथड अच्छा लगा अपने फ़ोन को factory reset करने का, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। I hope कि मैंने आपको वीडियो में जो भी स्टेप्स बताया फ़ोन को factory reset करने का, वो सारे स्टेप्स आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको वीडियो में कोई स्टेप समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और इस वीडियो के अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेरीज, कोई डाउट है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और ये वीडियो आपके लिए यूजफुल इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए।